Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. आज हम बनाएंगे palak wali dal. तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने एक कटोरी दाल ले ली है। मैंने तुअर दाल लिया है, आप कोई सा भी दाल ले सकते हो। और दाल को अभी हम दो से तीन बार पानी से धोएंगे। देखिए इस तरीके से इसको थोड़ा सा ऐसे रगड़ के और धो लेना है, दो से तीन पानी धोना है। और अब मैंने लिया कुकर और कुकर में हम ये दाल को डाल देंगे। देखिए सारा दाल को इसमें डाल देंगे। और अब मैंने ले लिया है पालक, एक बंच पालक है, इसको भी धो के अच्छी तरीके से और छोटे-छोटे पीस में काट लिया है मैंने। और इसे भी अब कुकर में डाल देंगे। और ये मैंने लिया एक टमाटर, टमाटर को भी धो के और चार टुकड़े में काट के उसको भी डाल दिया है कुकर में। और ये एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक, ये भी मैंने डाला इसमें। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हो। और अब डालना है पानी। पानी आप दो ग्लास के करीब डाल सकते हो, क्योंकि हमने पालक डाला है तो पालक भी पानी छोड़ता है, तो इसलिए पानी दो ग्लास डालें एक कटोरी दाल में। और इसे ढक्कन लगा के अभी हम चढ़ा देंगे गैस पे। गैस का फ्लेम पहले हाई करना है, फिर उसके बाद एक सीटी आ जाए तो उसको लो फ्लेम पे कर देना है। पाँच से सात मिनट तक इसे लो फ्लेम पे पकाना है और फिर इसको गैस से उतार लेना है। कुकर एकदम ठंडा हो जाए तो फिर हम इसका ढक्कन खोलेंगे। और देखिए इस तरीके से दाल हमारी पक चुकी है। देखिए अभी कलछी से इसे थोड़ा सा चला लेंगे और अब मैं इसको दूसरे बर्तन में पलट लूँगी। अभी गाढ़ी लग रही है, आप इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हो गर्म करके। हम लगाएंगे तड़का, जिसके लिए मैंने गैस पे चढ़ा दिया है फ्राई पैन और जिस पे मैंने एक चम्मच घी डाला, देसी घी डाल दिया है। घी गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब जीरा, और जीरा थोड़ा सा चटक जाए तो उसमें डाल देंगे दो सूखी मिर्च, सूखी लाल मिर्च मैंने यूज़ की है। और अब मैं डालूँगी इसमें हरी मिर्च और अदरक लहसुन पेस्ट, और ये मैंने थोड़ा सा उसमें कड़ी पत्ता भी डाल दिया है। और ये लास्ट में मैं डालूँगी थोड़ा सा हींग। और अब हम लगाएंगे दाल में तड़का। देखिए इसको पूरा तड़का इसमें डाल देना है और इसे मिला के और अब हम करेंगे सर्व। आप इस तरीके से एकदम सिंपल और इजी तरीके से palak wali dal बना सकते हो। और इसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा देसी घी डाल दिया है। देखिए कितनी बढ़िया दाल बनी है। ये दाल आप चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो। तो कैसी लगी palak wali dal comment करके बताइएगा। और चैनल पे जो नए हैं सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाले नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।